Hello friends, I am Neeru and most welcome to my channel Beauty and Hairstyles. Friends, आपका जो डाउट है ना कि क्या मुझे beauty Parlor का कोर्स करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो कितना scope है इस लाइन में, तो ये मैं आपको सब कुछ क्लियर करूँगी। मेरे पास एक पर्सन ने मैसेज किया था, एक गर्ल ने, कि मैंने 12th complete की है और मैं ब्यूटिशियन का कोर्स करना चाहती हूँ, तो मैं कंफ्यूज हूँ क्योंकि मेरे आसपास के सभी मुझे डीमोटिवेट कर रहे हैं ये कह के कि आजकल बहुत सारे जो गर्ल्स हैं वो इस लाइन में हैं, तो यानी कि अब मैं क्या करूँ। देखिए, ये बात होती है जब हमारे पास आसपास बहुत सारे लोग होते हैं ना, कि कोई कहता है कि नहीं ये नहीं, कोई कहता है हाँ, तो ऑब्वियसली हम थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि कोई नहीं बोल रहा है, कोई हाँ बोल रहा है, और जब मैक्सिमम ना बोलते हैं ना और हम खुद वो चीज़ करना चाहते हैं तब थोड़ा कन्फ्यूज़न हो जाती है और बहुत ज़्यादा हो जाती है, थोड़ी नहीं। क्योंकि +2 एक ऐसी, +2 में जब कोई लड़की होती है या कोई बच्चा होता है तो वो एक ऐसी एज होती है, तो डेफिनेटली सिलेक्शन जो है बहुत हार्ड हो जाती है। और मैं +2 की बात नहीं कर रही, चाहे आप कितनी भी एज के हो, चाहे आप किसी भी एज में हो, मैं हर एज में बात कर रही हूँ, बहुत हार्ड है ये चीज़ चूज़ करना। तो मुझे भी काफ़ी पर्सनस ने डीमोटिवेट किया था जब मैं इस लाइन में स्टार्टिंग में जाने वाली थी, लेकिन ये बात भी सच है, मैं आज के टाइम की जो बात करूँ ये बात भी कोई झूठ नहीं है कि बहुत सारी गर्ल्स जो हैं आजकल इस लाइन में हैं, और जो आजकल जो बहुत सारी गर्ल्स, इवन बॉयज़ भी, लड़के भी इस लाइन में जा रहे हैं और इस कोर्स को कर रहे हैं, इसको अपनी हॉबी बना रहे हैं, इसको अपना प्रोफेशन बना रहे हैं और इसी में ही आगे भी जा रहे हैं। लेकिन आपको अब क्या करना चाहिए, आप इस चीज़ में कंफ्यूज हो कि आपको क्या करना चाहिए। देखिए, सिर्फ कोर्स को सीखने तक की बात नहीं रहती कि आप सोच रहे हो कि मैं सिर्फ सीख लूँगी, क्या इतना सफिशेंट है? यानी कि सीख के बहुत अच्छी लाइन है, मैं ये नहीं कह रही beauty Parlor का कोर्स जो है वो अच्छी लाइन है, बहुत अच्छी लाइन है, मैंने भी किया है, ठीक है ना, बहुत ही अच्छी, मेरे लिए ये बेस्ट है, मुझे ये बहुत ही ज़्यादा, यानी कि आज तक मैंने जितना सब कुछ भी किया है ना, उन सब में से अगर मैं नंबरिंग दूँ ना तो मुझे ये टॉप 1 पे लगती है, स्टडी से भी सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है ये चीज़, ये जिस लाइन में beauty Parlor की लाइन सबसे ज़्यादा अच्छी मुझे लगती है। क्यों, मैंने स्टडी भी की है, अच्छी स्टडी भी की है, हाईएस्ट स्टडीज़ भी की हैं, और उसके बावजूद भी मुझे लाइन सबसे ज़्यादा बेस्ट लगी। लेकिन आपकी कन्फ्यूज़न के अकॉर्डिंग देखिए, पहली बात तो होती है सीखना, ठीक है, सीखने के बाद स्टार्ट होता है आपका असली काम।
आप ना अभी सोचिए, आपने सीखा नहीं है, मान लीजिए आपने स्टार्ट भी नहीं किया, उसके बाद का सोचिए कि क्या आप उस चीज़ में इन्वेस्ट कर सकते हो। सबसे पहली बात होती है इन्वेस्टमेंट की। आप ऑब्वियसली आपने सीख लिया, अच्छी बात है, ठीक है, लेकिन अगर आप इन्वेस्ट कर सकते हो ना अपने बिजनेस में, तभी इस लाइन में आगे जाएं। क्योंकि ना ज़्यादातर देखिए, अगर मैं रेशो की बात रखूं तो अगर 100 गर्ल्स अगर ये कोर्स सीख रही हैं ना, तो 50% लड़कियां सीख के छोड़ देती हैं, मतलब कि वो आगे जाती ही नहीं है इस प्रोफेशन में। है ये बात कि 50% तो ना वहीं पे ही क्विट कर देती हैं कि बस सीख लिया है बहुत है, आगे किसी भी रीज़न से, या उन्हें कोई सपोर्ट नहीं करता, या वो इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाती, या कोई भी रीज़न है वो नहीं कर पाती। अब रहती हैं 50 गर्ल्स। उन 50 गर्ल्स में से जो 25 गर्ल्स होती हैं वो मैक्सिमम कहीं ना कहीं इसके थ्रू काम करने लग जाती हैं, यानी कि लाइक अ जॉब, एक जॉब की तरह किसी सैलून पे या कहीं पे इस तरह से जॉब करने लग जाती हैं। अभी एक तरह की रेशो है जो मैं बता रही हूँ, 50% तो क्विट कर देती हैं कि आगे जाती ही नहीं, तो वो 25% जो जॉब कर रही हैं वो ज़्यादा प्रेफरेबल हैं उस 50 से जिन्होंने छोड़ दी। अब वो 25 में से जो 25 बची हैं ना, 25% लड़कियां बची हैं, वो लड़कियां स्मॉल स्केल पे काम करने की कोशिश करती हैं, क्योंकि हाई इन्वेस्टमेंट नहीं हो पाती, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं हो पाती बिजनेस में। स्मॉल स्केल पे काम करना मतलब कि घर में ही अपना स्टार्टअप कर लेना एक थोड़ा बहुत, और कोई आ गया, यानी घर में एक आपको एक सबसे ऑनेस्ट जो चीज़ है वो बताऊं कि घर में ना, जब हम घर में स्टार्टअप करते हैं, अच्छी बात है, ये बहुत अच्छी बात है, स्टार्टअप करना ही बहुत बड़ी बात है मेरे अकॉर्डिंग तो। यानी अगर आप स्टार्टअप के थॉट में आ गए और आपने स्टार्टअप कर लिया ना, चाहे आपने घर में कर लिया, मैं कह रही हूँ ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है, ठीक है ना। तो वो जो 25% ने जिन्होंने छोटा मोटा स्टार्टअप किया है, थोड़ा बहुत, जो बहुत कम स्टार्टअप किया है, जिन्होंने बहुत स्मॉल लेवल पे स्टार्टअप किया है अपने बिजनेस का, उनमें क्या होता है कि उनकी इनकम थोड़ी कम होती है। क्योंकि आपने देखा होगा कि जो आसपास की जो आपके एरिया के आसपास की जो लेडीज़ हैं ना, वही आपके पास नहीं आती, ठीक है ना। आपको बाहर से लेडीज़ आ जाएंगी लेकिन वही आपके पास नहीं आएंगी। ये बहुत ऑनेस्ट है, ये बिल्कुल ऑनेस्ट बोल रही हूँ मैं, इसमें कोई भी हेर फेर नहीं है, ठीक है ना। तो इसमें क्या होता है ना कि कस्टमर आपके पास आते आते ही आता है, लेकिन ऐसी बात नहीं कि आता नहीं है, आता है। अब उन जो 25% जिन्होंने बहुत स्मॉल स्केल पे घर में ही स्टार्टअप कर लिया है, तो वो बेटर है मेरे अकॉर्डिंग।
तीसरी चीज़ कि उन 25% में से ना कोई एक या दो लड़की ही होगी जो इन्वेस्टमेंट करके अपने घर से बाहर निकल के कहीं बाहर एक अच्छा सा स्टार्टअप करने की हिम्मत रखती है या फिर करती है। हाँ, वो डेफिनेटली आगे जाती है। क्यों? क्योंकि उसने घर से बाहर कदम रखा है। लेकिन इसमें भी बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं। देखिए, इसमें क्या मैटर करता है कि एक तो जिस जहाँ लोकेशन क्या है, यानी कि जहाँ आप शॉप कर रहे हो बाहर जाके मार्केट में, वो लोकेशन क्या है, लोकेशन बहुत ज़्यादा मैटर करती है। दूसरी चीज़, वो शॉप आपकी है या आपने रेंट पे ली है, ये चीज़ भी मैटर करती है। अब वो 2-3 लड़कियाँ जो घर से बाहर निकल के उन्होंने, मैं सोच रही हूँ कि रेंट पे भी ले ली, लेकिन उनको ना अपनी मार्केटिंग करने में ही एक दो साल लग जाते हैं, मार्केटिंग में लग जाते हैं कि लोग उन्हें जानने लगे, इतना टाइम लग जाता है। अब रेंट पे है, पर मंथ रेंट भी देना है और <coughs> साथ ही साथ जो आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल या जो भी है वो सब कुछ आपको इन्वेस्टमेंट के बाद की बात कर रही हूँ। हाँ, अगर आपके खुद की शॉप है, यानी कि आपकी खुद का जो शॉप है अगर, और आप उस पर यानी बिल्कुल फ्री माइंड होके बैठे हो कि कोई आएगा, कोई क्लाइंट आ रहा है ठीक है, और नहीं आ रहा है ठीक है, तो वो जो एक दो लड़की निकलती है ना, वो आगे बढ़ती है, डेफिनेटली बढ़ती है, क्योंकि बिना प्रेशर के बढ़ती है। अगर आप रेंट पे भी हो ना तो आपको पर मंथ ही टेंशन रहती है कि आपको रेंट देना है, देना है, देना है। देखिए, मैं आपको डीमोटिवेट नहीं कर रही हूँ, मैं आपको मोटिवेट करने की ही कोशिश कर रही हूँ। ये लाइन बहुत अच्छी है, लेकिन अपना जो आपका खुद का जो सराउंड है ना, जो आपका कि आप क्या करना चाहते हो ये, और आप सिर्फ सीखने तक की बात नहीं है, सीखने के बाद की बात है कि आप उसके बाद क्या करोगे। अब I think कि आपको ये सब कुछ क्लियर हो गया होगा कि क्या एक्चुअली में आपको क्या करना चाहिए, कि डेफिनेटली आपको इस लाइन में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, या आप क्या करो। और मैं सच में चाहती हूँ कि अगर आप आगे निकल रहे हो ना तो ये बहुत अच्छी बात है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। और मैं चाहती हूँ कि लड़कियों को खुद पे, यानी कि खुद पे डिपेंड होना चाहिए, इंडिपेंडेंट होना चाहिए, दूसरों पे डिपेंड नहीं होना चाहिए। आपको खुद को अपने लिए कुछ अर्न करना चाहिए। और वो जो मैं सच में बताऊं कि वो जो 25% गर्ल्स जिनकी मैंने बात की थी कि जो घर में ही छोटा स्टार्टअप करके बैठी हैं ना, वो भी बहुत अच्छी हैं।
लेकिन अगर आप चाहते हो कि मुझे बहुत हाई स्केल पे जाना है ना, तो ऑब्वियसली आपको घर से बाहर निकलना ही पड़ेगा और इन्वेस्टमेंट बहुत ज़रूरी है। बात सिर्फ सीखने तक की ही नहीं होती है, सीखने के बाद की बात होती है, ठीक है ना। तो ये थॉट लेके चलो। जब मैं अपनी सुनाऊँ तो मैंने जब सीखा था तो मैं बाद की सोच के चली थी कि मुझे अपना स्टार्टअप करना है, और डेफिनेटली मैंने किया था अपना स्टार्टअप, ठीक है ना। तो ऐसी बात नहीं है। तो आपको इन सब चीज़ों को मैनेज करके चलना है। और अगर जैसे कि आपने कहा कि आप 12th पास हो, तो अगर मैं आपकी बात करूँ, ये मैं हर एक एज की बात कर रही हूँ वैसे तो, लेकिन अगर आपकी बात करूँ 12th मतलब आप एक टीनेजर ही हो, आप कोई बहुत एज आपकी बहुत ज़्यादा नहीं, आप एक टीनेजर में ही आते हो एक तरह से। तो अगर आप इन्वेस्ट कर सकते हो तो डेफिनेटली इस लाइन की तरफ जाइए, ठीक है। अगर आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते तो मेरे अकॉर्डिंग डेफिनेटली आपको आगे स्टडी करनी चाहिए, ठीक है ना। इस लाइन में एक तो ना एक क्रेज़ होता है कि मुझे करना है करना है, ठीक है ना। ये अगर ये क्रेज़ है और आप इन्वेस्ट भी कर सकते हो, डेफिनेटली करें, ठीक है ना, स्टडी को छोड़कर। ये बहुत अच्छा चीज़ है। स्टडी से मैं खुद हायर स्टडी मैंने खुद की हुई है, लेकिन अगर मैं आज भी सोचूं ना कि मैं स्टडी और beauty Parlor Course में से क्या प्रेफर करूं, अगर मैं उस टाइम हूँ, और यानी कि जब मैं स्टडी कर रही थी, तो मैं आज की थिंकिंग अकॉर्डिंग मैं अपना beauty Parlor Course प्रेफर करती, क्योंकि जिस पोजीशन पे मैं आज हूँ तो मैं उसी की वजह से हूँ। मेरी स्टडी मेरे फ़िलहाल कोई काम नहीं आई, लेकिन ऐसी बात नहीं है, काम बहुत आई है, लेकिन ये लाइन जिसने मुझे खींचा है ना अपनी तरफ, ये बहुत अच्छी लाइन है, मैं बेस्ट मानती हूँ। यानी मैं खुद के लिए इसको 10 में से 10 मार्क्स दूंगी या 10 में से 11 दे दूंगी, ठीक है ना। यानी कि अगर मैंने स्टडी में मार्क्स दूँ ना, यानी कि अगर मैं स्टडी से मैंने जो सोर्स क्रिएट किए हैं उसमें 10 में से 6 मार्क्स दूंगी खुद को, लेकिन अगर इस लाइन में देखूँ ना तो मैं 10 में से 11 मार्क्स दूंगी खुद को। तो मेरे लिए तो ये बहुत बेस्ट रही है, लेकिन आपके लिए आपको हर चीज़ सोच के चलनी पड़ेगी। सो फ्रेंड्स, अगर आपको कोई डाउट है ना, आप मुझे डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, मैं आपको क्वेश्चन का आंसर दूंगी इसका, क्योंकि बहुत सारी लड़कियों का ये ड्रीम है और ये ड्रीम अच्छा है। मैं ये नहीं कह रही कि ये ड्रीम अच्छा नहीं है, ये ड्रीम अच्छा है, मेरे लिए तो बहुत सुपर ये प्रूव हुआ है। तो ये ड्रीम अच्छा है, आप इस ड्रीम को लेकर चल सकते हैं, लेकिन थोड़ा ना एक कंसंट्रेट कीजिए अपनी लाइफ में कि आपको डेफिनेटली क्या चाहिए। सो फ्रेंड्स, आगे का भी सोच के चलिए। I hope so कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो thank you video देखने के लिए, और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty and hairstyle पर मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you friends, good bye.